तो Buzzing Stocks की कैटेगरी में जो पहला स्टॉक आज चुना गया है वो है कर्नाटका बैंक का, जहां पे आज हम देख रहे हैं कि लाल निशान के साथ यानी गिरावट के साथ कारोबार हो रहा है। दरअसल तीसरी तिमाही के नतीजे आए हैं कल बाजार बंद होने के बाद, जो कि बाजार को पसंद नहीं आए हैं। हालांकि मुनाफा 10% के आसपास बढ़ा है, लेकिन इनकी नेट इंटरेस्ट इनकम यानी NII उसमें करीब 1% के आसपास की कमी देखने को मिली है, जो कि ज़्यादातर प्राइवेट बैंकों में हम देख भी रहे हैं। और इनका जो NIM है यानी कि जो नेट इंटरेस्ट मार्जिन है उसमें भी कमी हुई है 3.58% के घटकर 3.46% के। तिमाही दर तिमाही जो मार्जिन है उसमें फॉल देखने को मिला है। और सबसे ज़्यादा दिक्कत की बात जिस वजह से शेयर गिरा है वो है एसेट क्वालिटी। इनके जो ग्रॉस NPA है उसमें 0.17% का एक इंक्रीज देखने को मिला है, 3.64% पर रहे हैं। और नेट NPA में भी एडिशन हुआ है 0.19% का और 1.55% के जो नेट NPA हैं वो इस बैंक ने रिपोर्ट किए हैं, जिस वजह से इस शेयर में आज हमने बड़ी गिरावट बनती हुई दिखी है। शेयर आज 12% से ज़्यादा गिरा है और 233 रुपये 10 पैसे का 2 हफ्ते का निचला स्तर स्टॉक ने छुआ है। कर्नाटका बैंक सर, इसके नंबर्स अगर आपने देखे हो या चार्ट देखा हो, कैसे रीड कर रहे हैं आप? 233 रुपये के आसपास का जो लो बना है, क्या गिरावट हो चुकी है, नंबर्स का इंपैक्ट आ चुका है, खरीदारी करें, रुकें या इसको बेच दें?
संदीप जी, अगर आप ध्यान दें तो कुछ समय पहले आरबीआई ने जो पर्सनल लोन या जो वो सेगमेंट होता है उसमें रिस्क वेटेज बढ़ाई थी और उनको ये डर था कि जो क्वालिटी ऑफ लोन्स हैं उसमें कहीं ना कहीं बैंकों ने कुछ छूट छाट दी है, जिसके कारण इस कारण से उनके बैलेंस शीट पे दबाव आ सकता है।
25% से।
उनकी थिंकिंग एकदम सही थी और कर्नाटक बैंक उसका एक उदाहरण है कि इनके एनपीएस बढ़े हैं, क्वालिटी ऑफ एसेट में गिरावट है, नेट इंटरेस्ट इनकम में गिरावट है, तो ये सब उसी चीज का संकेत देते हैं। जहां तक इसका चार्ट देखें तो कहीं पर ये एक डिस्ट्रीब्यूशन पैटर्न दिखाने लगा है और ऐसा लगता है कि ये जो 280-85 का ऊपरी स्तर है वहां पे काफी रेजिस्टेंस शेयर को आ रहा है। मेरे ख्याल से आज जो गिरावट है हो सकता है कल परसों में इसमें एक छोटा सा बाउंस आए। अगर कोई इसमें निवेशित है तो उस बाउंस में निकल जाए और अगर वो जो कहते हैं जल्दबाजी का एक डिसीजन लेना चाहता है तो आज भी जो गिरावट है उसमें निकल सकता है। बैंक का प्रदर्शन शॉर्ट टू मीडियम टर्म में कहीं ना कहीं दबाव के दौर से गुजर रहा है।
तो नंबर अच्छे नहीं रहे हैं। एग्जिट ऑन राइस यानी कि कोई भी बाउंस मिलता है या आज की जो गिरावट हुई है उसमें भी अगर कोई चाहे तो स्टॉक से एग्जिट कर जाए, इससे निकल जाए, यही बेहतर रणनीति होगी। और कोई फ्रेश खरीदारी की राय तो फिलहाल स्टॉक में नहीं आती हुई नजर आ रही है। Zomato ये अगला शेयर है जो कि आज काफ़ी ज़्यादा एक्टिव है।
अपनी वजह से नहीं, लेकिन इसकी जो प्रतिद्वंदी कंपनी है, जो राइवल कंपनी है Swiggy, उसने जो प्लेटफॉर्म फीस है उसे 2 गुना करने की यहाँ पे बातचीत करी है। प्लेटफॉर्म फीस जो है उसे 5 रुपये से बढ़ाकर सीधा 10 रुपये करने की बात की गई। हालांकि ये कुछ सिलेक्टिव यूजर्स के लिए ही ये बढ़ाई गई है। हालांकि कंपनी ने यह भी कहा है कि फिलहाल शॉर्ट टर्म में उनकी कोई प्लेटफॉर्म फीस बढ़ाने की योजना नहीं है, लेकिन हाँ, एक एक्सपेरिमेंटल बेसिस पे उन्होंने ज़रूर ये प्लेटफॉर्म फीस है उसे बढ़ाने की यहाँ पे बातचीत देखी है कि इस चीज़ को स्टडी किया जा सके कि जो कस्टमर्स हैं, जो ग्राहक हैं, उनकी ओर से किस तरह का रिस्पांस देखने को मिलता है। यही कारण है कि आज हम देख रहे हैं कि 2.75% तक का जो कुछ जंप है वो Zomato के शेयर में इसी खबर के चलते देखने को मिला है। अभी भी करीब 2.25% के आसपास का अपमूव है, 133 रुपये के आसपास का प्राइस है। सर 141 रुपये 50 पैसे इसका 52 वीक हाई है जो कि इसने रिसेंटली टच किया और वहाँ से ज़्यादा दूर है नहीं। क्या इन लेवल्स पे स्टॉक में एंट्री बनती है या ये मुनाफा वसूली के लेवल्स हैं?
सर देखिए, कस्टमर प्राइस सेंसिटिव होता है और Zomato के बारे में अगर आप फीडबैक लें सोशल मीडिया में तो पब्लिक ये कंप्लेन करती है कि Zomato कई तरह के चार्जेस लगाता है। ये 5 से 10 अगर Swiggy कर लेता है और अगर उसके लिए Zomato बढ़ रहा है तो मेरे ख्याल से ये सही चीज नहीं है। और आज नीजक रिएक्शन है, कल परसों में हो सकता है कि वापस ये करेक्ट कर ले, क्योंकि Zomato ऑलरेडी ये 10 रुपए से बहुत ज्यादा चार्ज करता है कस्टमर को, तो ये 5 का 10 होने से इसको क्या फायदा होगा मुझे नहीं समझ में आता।
ठीक है, तो ये राय है फिलहाल जहाँ तक Zomato की बात है। लेकिन अगला शेयर जहाँ पे आज खबरों का इम्पैक्ट है या नतीजों का इम्पैक्ट देखने को मिल रहा है वो है tanla platforms का, जिसे आप पहले तलना सॉल्यूशंस के नाम से भी जानते थे। इस शेयर में भी आज बड़ी गिरावट देखने को मिल रही है क्योंकि जो तीसरी तिमाही के नतीजे आए हैं उससे दरअसल बाजार को निराशा हाथ लगी है। नंबर्स की बात करें तो इनकी जो आय है तिमाही दर तिमाही, क्योंकि IT company है तो नंबर्स को तिमाही दर तिमाही कंपेयर करते हैं, 1% घटी है, 1002.6 करोड़ रुपए पे इनकी जो आय है वो गिरकर आती हुई दिखी है। कामकाजी मुनाफा 2% घटा है, 193 करोड़ रुपए के आसपास के नंबर्स रिपोर्ट किए गए हैं और मुनाफे में भी करीब 2% के आसपास की कमजोरी है और मार्जिन भी गिरकर आए हैं। 19.5% के मार्जिन थे पिछली तिमाही में, यानी कि दूसरी तिमाही में, वो घटकर 19.2% पर अब आते हुए दिखे हैं और उसी का इंपैक्ट हमने मुनाफे पे भी देखा है जो 2% घटकर 140 करोड़ रुपए के आसपास आता हुआ दिखा है तिमाही दर तिमाही आधार पर। स्टॉक आज करीब 7.5% नीचे है और दिन के दौरान हमने देखा है कि शेयर में इतनी ही फॉल देखने को मिली है, 1050 तक के लेवल्स अभी देखने को मिले और 1046 का लो है, यानी कि डे लो के आसपास ही स्टॉक में कारोबार देखने को मिल रहा है। सर इनफैक्ट ये तीसरा IT space से रिलेटेड स्टॉक है, हालांकि ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे ज़्यादा फोकस करते हैं, लेकिन IT as a pack में हमने रूट मोबाइल देख लिया, ये tanla platforms देख लिया, जहां पे हम देख रहे हैं कि नंबर्स अच्छे नहीं आते हुए दिख रहे हैं और नंबर्स के बाद काफ़ी तेज़ पिटाई होती हुई नजर आ रही है। मार्केट काफ़ी ज़्यादा पनिश करता हुआ नजर आ रहा है इन स्टॉक्स को। क्या राय होगी सर tanla platforms पे और जितनी भी छोटी मझोली IT कंपनियां हैं उनमें?
संदीप जी, अगर आप देखें तो IT में एक जो बड़ा इम्पैक्ट देखने को मिल रहा है सभी तरह के कंपनीज को लेकर, वो है cost impact on rising labour cost. Labour cost कहिए, पीपल कॉस्ट कहिए, उसको कोई भी आप नाम दे दीजिए, बट जो कॉस्ट इंक्रीज देखने को मिल रही है उसके कारण कई कंपनियों की परफॉर्मेंस खराब हुई है, मार्जिन इंपैक्ट हुआ है, जो कस्टमर है वो हायर सैलरी का इंपैक्ट आपको देने को तैयार नहीं है और वो कॉस्ट कटिंग मोड में है। इस चीज को लेकर जहां पर भी पीपल्स कॉस्ट बढ़ा है उस कंपनी का प्रदर्शन खराब हुआ है और शेयर की पिटाई हुई है। मेरे ख्याल से तानला भी उसी बीमारी का एक मरीज है और कुछ समय इसको लगेगा इससे बाहर निकलने का। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है तो स्किल सेट्स ज्यादा चाहिए लोगों की बनिस्बत आदमियों की जिनकी रिक्वायरमेंट कम होती है, बट जो स्किल सेट के लोग हैं वो महंगे आते हैं और उसका इम्पैक्ट इसके नतीजे पे आया है।
ओके, तो क्या करना चाहिए सर इसमें tanla platforms में? ये जो फॉल है आज का, ये खरीदारी का मौका है या फिर जिनके पास है वो क्या करें?
सर देखिए, जब इतना बड़ा फॉल इम्पैक्ट रिजल्ट के बाद आता है तो एक छोटा बाउंस बैक अवश्य आता है। ट्रेडर के लिए ये एक अपॉर्चुनिटी बन सकती है कि गिरते हुए बाजार में लेकर जब बाजार एक दो दिन के बाद संभले वो निकल सकता है। बट निवेशक के लिए, इन्वेस्टर के लिए ये एक अपॉर्चुनिटी नहीं है। शेयर को कहीं ना कहीं 2-4 दिन में संभलने दीजिए और फिर जब आपको लगे कि एक तरह का शॉर्ट टर्म बॉटम बन चुका है तो ही इसमें निवेश करें।
तो इन्वेस्टर्स वेट करें, शॉर्ट टर्म के जो ट्रेडर्स हैं वो अपॉर्चुनिटी के लिए इस फॉल में ज़रूर खरीदारी कर सकते हैं। जब मार्केट में एक बाउंस बैक देखने को मिले तो वहाँ पे अपना मुनाफा बुक कर लें, लेकिन जो लंबी अवधि के इन्वेस्टर्स हैं उनको वेट करना चाहिए ताकि एक बॉटम फॉर्मेशन हो जाए स्टॉक में, उसका आपको वेट करना चाहिए। एक्सिस बैंक ये आज का एक एक्सीडेंट है, निफ्टी का सबसे बड़ा लूजर है, 4% से ज़्यादा की गिरावट अभी भी स्टॉक में देखने को मिल रही है। तीसरी तिमाही के जो नतीजे आए हैं उसके बाद हमने देखा है कि एक्सिस बैंक के स्टॉक में एक गिरावट देखने को मिली है। सर इनका मुनाफा 3.75% बढ़ा है, एनआईएम में करीब 9.5% के आसपास की साल दर साल ग्रोथ देखने को मिली है, लेकिन एनआईएम इनके भी गिरे हैं। मार्जिन्स में जो प्रेशर है वो बैंकों में एक कॉमन फैक्टर नजर आता हुआ दिख रहा है। 10 बेसिस पॉइंट के आसपास की गिरावट इनके मार्जिन्स में है, 4% के आसपास के मार्जिन आगे जो कि 4.11% पे थे। ब्रोकर्स हालांकि इस स्टॉक को लेकर अभी भी अपना जो भरोसा है उसे बरकरार रखे हुए हैं। जेपी मॉर्गन ने इनफैक्ट जो टारगेट प्राइस है 1100 रुपये से बढ़ाकर 1225 रुपये किया है। ओवरवेट की रेटिंग को अभी भी बरकरार रखा गया है, लेकिन स्टॉक आज 6% से ज़्यादा गिरा है, निफ्टी का सबसे बड़ा लूजर है और अभी भी 4% की गिरावट है। और शायद यही कारण है कि निफ्टी बैंक में जो हम देख रहे हैं कि आज एक गिरावट देखने को मिल रही है जो कि अब गहरा चुकी है, 250 अंकों के आसपास की हो चुकी है, वो इसी का नतीजा ही है क्योंकि एक्सिस बैंक की ओर से काफ़ी ज़्यादा प्रेशर देखने को मिल रहा है। तो एक्सिस बैंक में क्या करना चाहिए सर? 4% की जो गिरावट है इसको कैसे रीड कर रहे हैं आप?
संदीप जी, अगर आप चार्ट पे देखें जो आपने स्क्रीन पे दिखाया है, पिछले 2-2.5 महीने से जो शेयर है मल्टीपल टॉप्स सेम लेवल पर के आसपास बनाकर ये शेयर गिरा है। इसका मतलब कहीं ना कहीं उसको उस लेवल पर रेजिस्टेंस मिल रहा था और शेयर संकेत दे रहा था कि शायद नतीजे के बाद में एक बड़ा इसमें फॉल आ सकता है, वो भी आज आ गया है। और जो पिछला लो बना था 4-5 दिन पहले, उसको भी शेयर ने तोड़ा है। तो मेरे ख्याल से बैंकिंग क्षेत्र की जो उम्मीद की जा रही थी, जो निफ्टी का सबसे बड़ा प्लेयर है, बैंकिंग क्षेत्र 42% से ज्यादा का वेटेज रखता है निफ्टी में, ने भी जो कहते हैं कमर तोड़ दी है अपनी, और ये एक इम्पैक्ट निफ्टी में या बीएसई के सूचकांक में देखने को मिल रहा है। मेरे ख्याल से इस भाव पर ये शेयर में थोड़ी सी शॉर्ट टर्म गिरावट हो सकती है और फिर ये 1040-50 के 1040 के आसपास आपको कहीं ना कहीं इसका एक बॉटम फॉर्मेशन दिख सकता है, जहां से इसमें फ्रेश रणनीति बनाई जा सकती है। बट शेयर को फिलहाल 5-7 दिन तक संभलने दीजिए। HDFC bank का उदाहरण ले लीजिए, 7 दिन हो चुके हैं लेकिन अभी तक शेयर संभला नहीं था। आज ही उसमें पहली बार कुछ एक रिबाउंड देखने को मिला है। तो उसी तरह एक्सिस बैंक में भी आपको कुछ समय लग सकता है, 5-7 कारोबारी दिवस दिन।
ओके, ठीक है सर। 1040 के आसपास हो सकता है कि स्टॉक में बॉटम फॉर्मेशन हो जाए, बेस फॉर्मेशन हो जाए, लेकिन 5 से 7 दिन का समय देना चाहिए। HDFC bank का एग्जांपल हमारे सामने है, जिस तरह की गिरावट उस स्टॉक में देखने को मिली थी, तो थोड़ा वेट कीजिए, थोड़ा सा संभलने दीजिए शेयर को, उसके बाद आप चाहें तो लंबी अवधि की रणनीति स्टॉक में बना के चल सकते हैं। indus towers एक और कंपनी है जिसके नतीजे हैं, जिसके बाद हम देख रहे हैं कि आज इस स्टॉक में एक्शन देखने को मिल रहा है। दमदार नतीजे इस कंपनी ने पोस्ट किए हैं, जिसके बाद आज इस स्टॉक में खरीदारी का रुझान देखने को मिल रहा है। इनकी जो आय है तिमाही दर तिमाही, क्योंकि ये टेलीकॉम स्पेस में खास तौर पे ऑपरेट करती है, तो तिमाही दर तिमाही नंबर्स को कंपेयर कर रहे हैं, 1% के आसपास की बढ़त है। 7,200 करोड़ रुपए के आसपास का आय का नंबर इस कंपनी ने रिपोर्ट किया है। कामकाजी मुनाफा करीब 4.75% बढ़ा है, 3,622 करोड़ का नंबर आया है। तिमाही दर तिमाही अगर हम देखें, मार्जिन में भी जंप है, 48.5% के मार्जिन थे वो बढ़कर 50.3% के आसपास देखने को मिले हैं और इनका जो मुनाफा है उसमें 19% की ग्रोथ देखी गई है। 1540 करोड़ रुपए का जो नंबर है वो इस कंपनी ने मुनाफे के फ्रंट पे आज के सेशन में रिपोर्ट किया है, जो कि कल बाजार बंद होने के बाद आए हैं। शेयर में आज हमने 8.75% तक का उछाल देखने को मिला है। 236 रुपए का जो 52 वीक हाई है वो स्टॉक ने आज टच किया है इन नंबर्स के दम पे। क्या करना चाहिए सर indus towers के स्टॉक में? आज एक नया 52 वीक हाई लगता हुआ दिखा है 236 रुपये का। 236 रुपये पे क्या कोई फ्रेश एंट्री कर सकता है सर? 231-32 के आसपास अभी भी चल रहा है।
तो देखिए, नतीजे अच्छे हैं, वॉल्यूम के साथ शेयर ऊपर गया है।
ऐसे सिचुएशन में एंट्री करने में एक ही रिस्क होता है कि अगर कहीं पर इसमें 1 या 2 दिन के बाद बिकवाली आ जाती है तो शेयर में गिरावट भी अच्छी आती है और फिर कई निवेशक कुछ दिन के बाद इसकी क्वेरी लेके आएंगे कि सर मैंने इंडस इस भाव में लिया, अब मैं क्या करूं। अच्छे नतीजे पे शार्प जंप वाली कंपनी में उस दिन निवेश करना खतरे से खाली नहीं है। 1-2 दिन, अब ये 9% की जो रैली है उसमें 15% होना इमीडिएट इम्पॉसिबल लगता है। तो 1-2 दिन शेयर को संभलने दीजिए, क्या रुझान दिखाता है, किस तरफ ये शेयर जाता है, उसके बाद ही निवेश करने का सोचिए। तब तक क्योंकि अच्छी कंपनी है, इसके ऊपर में कई ब्रोकरेज हाउसेस की रिपोर्ट भी आ जाएगी, तो वो सब पढ़कर आप एक ओपिनियन बना सकते हो कि आपको क्या करना चाहिए।
ठीक है, तो ब्रोकिंग हाउसेस की रिपोर्ट्स इनफैक्ट हमने देखी भी है सर, indus towers को लेके आई भी है। इंडस टावर की अगर हम बात करें, जो इसमें रिपोर्ट्स मैंने आज सुबह रीड करी है, उसके मुताबिक देखें तो अच्छी खासी रिपोर्ट्स इसमें आती हुई दिखी हैं, जिसमें कुछ शायद टारगेट जो हैं वो भी अपग्रेड किए गए हैं इस कंपनी को लेकर। लेकिन थोड़ा रुकना चाहिए, नंबर्स ज़रूर अच्छे आए हैं लेकिन वेट करना चाहिए। Lupin एक और स्टॉक है जो कि आज लाइमलाइट में है। इस स्टॉक में कुछ खबरों का असर देखने को मिला है। इनकी एक दवा है जिसकी मंजूरी इनको USFDA से मिली है। रिवेरोक्सैबन नाम की टेबलेट है जिसकी बिक्री के लिए इनको शुरुआती मंजूरी मिली है। यूएस का जो ड्रग रेगुलेटर है USFDA, उनकी ओर से ये शुरुआती मंजूरी इस टेबलेट को मिली, जो कि इन्होंने USFDA के सामने अर्जी डाली थी। कंपनी का जो पीतमपुर प्लांट है वहाँ से ये दवा बनाई जाएगी और उसी के चलते हम देख रहे हैं कि इस स्टॉक में एक्शन देखने को मिला। और उसकी वजह ये है कि इस दवा की जिसकी मंजूरी मिली है, इनको शुरुआती मंजूरी मिली है, यूएस में उसका सालाना कारोबार करीब 60,000 करोड़ रुपए का है। इसलिए हम देख रहे हैं कि स्टॉक में आज एक्शन देखने को मिला है। इस शेयर ने आज 1463 रुपये का जो 52 वीक हाई है उसे टच किया है और आज दिन के दौरान अगर आप देखें तो शेयर में काफ़ी अच्छा एक्शन बनता हुआ दिखा है इसी खबर के चलते ही। Lupin के शेयर में सर आपकी क्या राय होगी? सिप्ला ने भी नंबर्स के बाद काफ़ी अच्छा एक रनअप दिखाया था, नंबर्स काफ़ी स्ट्रांग आए थे और अब ये जो Lupin को लेके बड़ी खबर आती हुई दिखी है 1450 रुपये के आसपास, क्या आप फ्रेश एंट्री की राय देंगे इसमें?
संदीप जी, अगर आप इसका चार्ट थोड़ा सा मीडियम टर्म का देखें तो मई 2023 से ये शेयर एक लगभग एक अपवर्ड ट्रेंड में चल रहा है और हर बार अपने शॉर्ट टर्म एवरेजेस पे सपोर्ट लेकर आगे बढ़ जाता है। तो एक राइजिंग ट्रेंड लाइन है और अच्छी खासी मूव ये शेयर लगभग अगर मैं कहूं तो डबल हो चुका है पिछले 6 से 7 महीने में। शेयर का पैटर्न, ट्रेंड सब कुछ पॉजिटिव दिखा रहा है, न्यूज फ्लो अच्छा है, लेकिन जैसे बोलता हूं जिस दिन न्यूज आती है उस दिन या तो आप शुरू शुरू में न्यूज पढ़कर घुस जाइए या शेयर को थोड़ा सा क्वाइट होने दीजिए 1-2 दिन के एक दो दिन के बाद और फिर उसमें निवेश कीजिए।
ठीक है,
नहीं तो एक डर रहता है कि आप टॉप भाव में एंट्री ले लेते हो।
ओके, ठीक है। तो मतलब आप कह रहे हैं कि Lupin में थोड़ा सा ठहराव आने दीजिए। आज एक जो खबर आई है उसके बाद इसने नया 52 वीक हाई टच किया है, तो थोड़ा कूल ऑफ होने दीजिए, थोड़ा नीचे आने दीजिए, सेटल होने दीजिए, उसके बाद आप चाहें तो Lupin में खरीदारी करके चल सकते हैं जब स्टॉक थोड़ा सा सेटल होता हुआ दिखे। तो ये थी बजिंग शेयरों की सूची।